आज हम देसी चने से बहुत ही प्यारा चना चाट बनाकर तैयार करेंगे। देखिए, जिसे बनाना बहुत आसान होता है, आप इजीली बनाइए और देख के मुंह में पानी आ ही जाएगा। तो बनाइए और खाइए। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं चना चाट को अपने। नमस्ते मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? मैं आशा रखती हूँ कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे। और आज हम बनाएंगे चना चाट, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। मैं पूरी उम्मीद के साथ कह सकती हूँ कि आपने ऐसी चाट पहले कभी नहीं खाई होगी और ना ही तो कभी बनाई होगी। ये सबसे आसान और सबसे इजी तरीका है और टेस्ट भी इसका बहुत ही हटके है। तो चना चाट खाने में जितनी ज़्यादा टेस्टी है उतनी ही आसान है ये बनाने में। तो आप भी मेरे ही तरीके से चना चाट एक बार ज़रूर बनाइएगा। बच्चों को और बड़ों को सभी को बहुत पसंद आएगा। आप अगर इस तरीके से चना चाट बनाएंगे फटाफट से मिनटों में बनकर तैयार हो जाती। तो अगर आपको मेरी चना चाट की वीडियो अच्छी लगेगी, पसंद आ जाएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं या फिर फर्स्ट टाइम आप आए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए। Subscribe लाल कलर का है और साइड में दिए बेल आइकन की छोटी सी घंटी होगी, उसे भी ऑल पे आपको क्लिक कर लेना है। मेरी एक भी वीडियो मिस ना करने के लिए आपको बेल आइकन क्लिक करना बहुत ज़रूरी है। और आप मेरे Instagram को भी फॉलो कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। जो हम चना चाट आज बनाने वाले हैं वो हम बनाएंगे इस देसी चने से। देखिए, ये देसी वाला चना है और ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। इसी चने से आज हम बनाएंगे चाट, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है खाने में और एकदम इजी तरीका है, बहुत ही सरल तरीका मैं आज आपको बताऊं। चने को हम ओवरनाइट भिगा देते हैं या फिर छः घंटे के लिए अच्छी तरीके से पानी डाल के और इसे कवर कर देते हैं हम। अच्छी तरीके से पाँच से छः घंटे में चना भीग जाएगा। छः घंटे बाद देख लेते हैं हम चने को और देखिए कितने बढ़िया तरीके से फूल चुका है। फूलने के बाद ये दुगना हो जाता है भीगने के बाद चना। तो अब हम इसका चाट बनाएंगे चने से। सबसे पहले तो हमें चने सारे पानी निकाल देने होंगे। इस तरीके से रख लेते हैं हम एक प्लेट में। आप चाहें तो किसी स्टेनर में भी रख सकते हैं चना को पानी से निकाल के। पानी सारा मैंने निकाल दिया है चने से। अब हम इसे रखते हैं साइड में। ये मैंने एक कटोरी ले ली है और कटोरी में हम मसाले का घोल तैयार करेंगे। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में एक से दो सीटी चने में लगा सकते हैं, बट मैं बिना सीटी के ही और बिना चने को बॉईल किए ही बताऊंगी आपको चने की चाट बनाना। अब हम इसमें डाल देते हैं ये तीखी लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, हल्दी का पाउडर भी हम डाल देते हैं, धनिया पाउडर, थोड़ा सा आमचूर का पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा डाल देते हैं हम इसमें काला नमक और अच्छी तरीके से पानी डाल के हम इसका घोल तैयार करेंगे। इस तरीके से अगर आप चना बनाएंगे चने की चाट तो सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी होगी ये चाट। थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे मसाले का घोल हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसे कवर करके रख देते हैं साइड में और चना चाट बनाने की तैयारी करते हैं। कढ़ाई में हम डाल देते हैं दो से तीन टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल। अच्छी तरीके से हम मस्टर्ड ऑयल को गर्म होने देते हैं। अच्छी तरीके से मस्टर्ड ऑयल गर्म हो चुका है। इसमें हम डाल देते हैं हींग, जीरा, अदरक और लहसुन और अदरक अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं मसाले का घोल जो हमने तैयार कर रखा है। अच्छी तरीके से हम मसाले को भूनते हुए पका लेते हैं। मसाले अच्छी तरीके से भून चुके हैं। साइड में देखिए तेल छोड़ने लगे हैं मसाले। तो बस अब हम इसमें डालते हैं अपने सारे चने को। सारे चने को डालने के बाद अच्छी तरीके से हम भूनते हुए थोड़ी देर इनको पकाएंगे। दो मिनट मैंने अच्छी तरीके से चने को भून लिया है सभी मसालों। अब हम डालेंगे चने में पानी, और पानी कितना डालना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। पानी हमें इसलिए डालना है कि चने को बॉईल नहीं किया है, प्रेशर कुकर में एक सौ दो सीटी नहीं लगाया है। ये मैंने कटोरी ले रखी है और वही कटोरी जिसमें हमने मसाले को घोल बनाया था। तो एक कटोरी हम पानी इसमें डाल देते हैं, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। और फ्लेम हमें मीडियम रखनी है, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं रखना है। अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देते हैं चने को और कवर करके हम पका लेते हैं। चने को हम खोल के देख लेते हैं। चना देखिए कितनी बढ़िया तरीके से बीच बीच में आपको खोल के चने को चेक करते रहना है, चलाते रहना है। मैं आपको दिखाती हूँ, पानी देखिए इसमें एक भी नहीं है। नीचे देखिए बेस में तले में एक भी पानी नहीं बचा है। अच्छी तरीके से एक एक हमारे चने खिले खिले बनकर तैयार हो गए हैं। मैं आपको एक चने को थोड़ा सा दबा के भी दिखाती हूँ कितने अच्छे तरीके से पक चुका है। काफ़ी ज़्यादा गर्म है अभी। इस तरीके से देखिए हम दबाएंगे तो ये अच्छे से मैश हो रहा है। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से चना हमारा पक चुका है। आप जब ऐसे पक जाए तो फ्लेम बंद कर दीजिए। अब हम फ्लेम को कर देते हैं बंद। फ्लेम को मैंने बंद करके कढ़ाई को नीचे उतार लिया है और देखिए चना हमारा कितना बढ़िया तरीके से पका है। अब हम अपने चने को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाएंगे, चना चाट हम बनाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे ये प्याज, दो प्याज कटी हुई डालने के बाद हम साथ में डाल देते हैं ये हरी मिर्च। दो हरी मिर्च को भी मैंने कट कर रखा है। आप चाहें तो कढ़ाई से किसी और बर्तन में चने को बनाने के बाद ट्रांसफ़र कर लीजिए। हम डाल देते हैं ये दो टमाटर कटे हुए। अच्छी तरीके से हम सारी चीज़ें मिक्स कर देते हैं चने में और चना चाट हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इस तरीके से आप भी ज़रूर बनाइएगा। अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे काफ़ी सारा कटा हुआ हरा धनिया।
हरी धनिया को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। चना चाट देखिए, देखने में ही काफ़ी ज़्यादा स्पाइसी, तीखी, चटपटी सी, मज़ेदार सी लग रही होगी और मुंह में पानी तो आ ही रहा होगा। तो आपको पता कैसे चलेगा ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनी है? आप घर पे जब बनाएंगे और ख़ुद खाएंगे तभी आपको पता चलेगा काफ़ी ज़्यादा टेस्टी चना चाट इस तरीके से बनकर तैयार होती है। इसमें हम डाल देते हैं नींबू का रस, लेमन जूस, और बीज मैंने हटा दिए हैं। आधे नींबू का रस हम सारा इसमें डाल देते हैं। अब हमारी चना चाट एकदम अच्छी तरीके से बनकर तैयार से सर्व करेंगे। दो मैंने ये कटोरी ले रखी है और अब हम इसमें चना चाट को अपने सर्व करेंगे। देखिए चना चाट को मैंने सर्व कर लिया है और कितनी बढ़िया बनी है। पास से देखिए, एकदम मसालेदार, स्पाइसी, चटपटी। आप भी घर पे ऐसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और थोड़ा सा मैं इसमें डाल देती हूँ। ऐसे ना बच्चों को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है और काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आता है बच्चों को। तो इसमें हम अंदर तक डाल देते हैं। इसे बनाना बहुत आसान होता है, इजीली आप बना सकते हैं। देखिए कितनी बढ़िया हमारी चना चाट बनकर तैयार हुई है और मैंने इसमें डाल दिया है। बच्चों को अगर ऐसे दिया जाएगा तो बच्चे इधर उधर नहीं करेंगे, फटाफट से लेके खा लेंगे। बच्चों को सब्जियां खिलाना और चने वगैरह तो बच्चे खाते नहीं, चना काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है। तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चे बड़े सभी चट कर जाएंगे। और जैसे चना चाट है तो वैसे वो उंगलियां चाट चाट कर इस चाट को खाना पसंद करेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं या फिर फर्स्ट टाइम आप आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साइड में दी हुई बेल आइकन की छोटी सी घंटी होगी, उसे भी ऑल पे क्लिक कर लीजिए और लीजिए आप भी खा लीजिए। कितनी बढ़िया हमारी चाट बनी है। लाइक कर दीजिएगा। मिलती हूँ मैं आपसे अगले वीडियो के साथ, तब तक आप मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Bye bye.